यूटीब एक ऑनलाइन वीडियो स्यारी और सोसल मीडिया प्लाटफोर्म है इसे 14 फेबुरुरे 2005 को स्टीब जेन, चाध हरली और जावेद करिम दुवारा लांच किया गया था 23 अप्रिल 2005 जावेद करिम यूटीब में एक 19 सेकंड की वीडियो अपलोड करते हैं यूटीब के फास्ट अपलोड़ेड वीडियो है 2006 में गूगल ने इसे 1.65 बिलियों डोलर में खरीद लिया जब हम कुछ बेचना चाहते हैं तो उसकी एड बनाते हैं और लोगों को इनफर्म करते हैं हमारे प्रोडक्ट के बारे में और ये एड हम कहां दिखाते हैं जहां लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखते हैं जैसे नियूजबेपर, पैंपलेट, बिल्बोर्ड, टीवी और आज कल सबसे ज़्यादा सोसल मीडिया में क्योंकि आज लोगों का एटेंशन सबसे ज़्यादा सोसल मीडिया में है अगर हमें अपनी यूट्यूब चैनल प्रोमोट करना है एड के थो दिन हमें हर व्यूज़ के लिए 10 पैसा लगता है यूट्यूब इस एड की मनी से कुछ परसेंटेज खुद के लिए रखते है और कुछ परसेंटेज यूट्यूब चैनल को दे देते है और एही सिस्टेम से यूट्यूब खुद भी इंकम करते है और यूट्यूब चैनल को भी इंकम देते है सिधा सिधा कहे तो अगर हमारे एड लोगो की चैनल में दिखाया जाए तो हमें पैसा लगता है और अगर हमारे चैनल पे लोगो का एड दिखाया जाए तो हमें पैसा मिलता है बीच में YouTube फिज लेते हैं ये service प्रोवाइड करने के लिए आप विडियो की असली मुद्धे पहते हैं कि कैसे यूट्यूब बाकी सोसल मीडिया से अलग है और ज्यादा यूजफूल है और क्यों यूट्यूब को कहा जाता है दे डिजिटेल रविलियूजन फेस्बूक के बाद यूट्यूब दुनिया के second most used social media platform है इसके monthly active user 2.2 billion यानी 200 करोर से भी ज्यादा है यूट्यूब के जरिये हम अपनी बात अपनी टैलेंट अपनी मैसेज को दुनिया में भेज सकते हैं without any cost सिर्फ थोड़ा मेहनत और थोड़ा लगन की ज़रुरत होता है है यानी सुब्ध है यहां sex और blue sins, violent sins नहीं दिखा सकते है हमारे एक teacher यूट्यूब को छात्र बंदो यानी students friend कहते थे यहां almost her question की answer मिलता है with a great explanation and multi teachers बाकी social media जैसे facebook, instagram और twitter में हम सिर्फ people यानी logo को सार्च कर सकते हैं पर youtube में हम people और topic दोनों को ही सार्च कर सकते हैं Google के बाद YouTube second most visited website है YouTube एक अच्छा social media और career guide के साथ साथ एक बहुत अच्छा career maker भी है अगर हमारे पास कुछ करने की talent, skill, stamina और patience है तो हम बहुत easy without any money investment YouTube में एक बहुत अच्छा career बना सकते हैं Teachers यहाँ पढ़ाते हैं, singers singing कर सकते हैं, dancer dance कर सकते हैं, हर तरह की artist हर तरह की art दिखा सकते हैं without becoming slave or producer Generally YouTube में एक लाख भीउज से पांच से दस हजार रुपीज मिलता है अगर कोई monthly पांच वीडियोज बनाते हैं और हर वीडियोज में एक लाख भीउज लाते हैं जो की बहुत बड़ा बात नहीं है तो monthly उसकी income 25,000 से 50,000 होगी जो एक साधरन इंडियान के लिए बहुत अच्छा income है और अगर हम थोड़ा से effort और डाले तो YouTube से लाख दो लाख कमाना भी उतना hard नहीं है YouTube की सबसे अच्छा quality जो YouTube को बाकी social media से unique बनाते हैं वो है copyright claim और copyright strike आप copyright claim और copyright strike भी कर सकते हों अगर कोई आपकी content को चोरी करके पैसा और नाम कमा रहे हैं तो इसमें जो original talent है उसको protection भी मिलता है और उसे जादा original और creative चीज़ बनाने की motivation भी मिलता है